Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको शलवार की कटिंग बताऊंगी, तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना। तो देखिए, ये मैंने जो कपड़ा लिया है इसको मैं डबल नाप रही हूँ। ये तो डबल नापने के बाद देखिए ये फोर्टी फोर इंच इसकी लेंथ है। ये कपड़ा मैं डबल नापा है। तो फ्रेंड्स देखिए, इस कपड़े में मैं आपको फुल घेर वाली शलवार की कटिंग बताऊंगी। तो ये देखिए, मैंने किनारी साइड से कपड़े को डबल फोल्ड करना है। ये कि हम अपनी तरफ से किनारी साइड से मैं कपड़े को डबल फोल्ड कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए, मैंने साढ़े छः इंच फोल्ड किया है, ऊपर आधे इंच निशान लगाया है जो हमारा सिलाई में रहेगा। सिक्स इंच की मैंने ऊपर की तरफ बेल्ट निकाली है, यानी छः इंच की हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। छः इंच मैंने ऊपर की तरफ निकाल कर छत्तीस इंच पे एक निशान लगाया है, दो इंच मैंने नीचे निशान लगाया मोहरी के लिए, एक्स्ट्रा निशान लगाया है दो इंच का मोहरी का। मोहरी हम इसी में रख रहे हैं, मोहरी इसमें अलग से नहीं लगाएंगे। तो ये देखिए, अब मैं दूसरी साइड यहाँ पे इस तरीके से कली के निशान लगा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैं कली के निशान इस तरीके से लगा रही हूँ। इंची टेप को हम इस तरीके से मिला देंगे मोहरी साइड से और दूसरी साइड के कोने से इस तरीके से इंची टेप रखकर हमें यहाँ पर कली के निशान लगाने हैं। अब इस निशान पर हम फ्रेंड्स कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, हमारी कटिंग हो गई है कली की। अब ये साइड वाला जो कपड़ा है इसको हम घुमा कर रखेंगे। तो ये देखिए, हमने इस तरीके से कपड़े को नीचे इस तरीके से रखना है और ये पट और जो हमारी कली जॉइंट है एक साथ, इसके ऊपर हम कली को इस तरीके से नाप लेंगे कि कली हमारी बिल्कुल बराबर है। तो देखिए फ्रेंड्स, कली हमारी बिल्कुल बराबर आई है। ऊपर से हम इस तरीके से बराबर से इसकी कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब यहाँ पर हम इसके आसन का निशान लगाएंगे। तो आधे इंच हमारा दबाव रहेगा और सिक्स इंच ऊपर हमारी इसकी बेल्ट रहेगी। छः इंच की हमारी बेल्ट है, पंद्रह इंच पे हमने इसके आसन का निशान लगाया है। तो ये देखिए, हमने पंद्रह इंच पर आसन का निशान लगाया है और यहाँ पर सिक्स इंच का निशान लगा रहे हैं छः इंच का, जो हमारी यहाँ पर मियानी रहेगी छः इंच की। और इस तरीके से हम बराबर कटिंग करके कट लगा लेंगे। यहाँ से हमारी मियानी जॉइंट होएगी। तो ये मैंने डबल कपड़ा फोल्ड किया है मियानी के लिए, ढाई इंच चौड़ाई है इसकी और छः इंच इसकी लंबाई है और इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स मियानी भी हमारी ये कट कर तैयार है। तो फ्रेंड्स मैंने बहुत ही इजी तरीका आपको शलवार कटिंग का बताया है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने इसको फोर फोल्ड किया है। तो फ्रेंड्स ये हमने कटिंग का निशान लगाया, आधे इंच हमारा जो सिलाई में रहेगा और छः इंच की इसकी बेल्ट है और दो इंच का ऊपर की तरफ नेफा रहेगा। इस तरीके से हम निशानों को पूरा मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, हमने यहाँ पर बेल्ट के निशान लगाए हैं। अब इसको हम सीधी कटिंग कर देंगे, यानी कि बेल्ट की जो चौड़ाई है वो चौबीस इंच है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। फ्रेंड्स आपको वीडियो में क्या समझ में नहीं आया कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।